Okay so hello everyone, आशा करता हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे से होंगे और आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन काफ़ी अच्छे चल रही है। मेरा नाम है केतन और आप सभी का रीजनिंग इस स्पेशल कोर्स में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ठीक है, चलो भाई जल्दी शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हो कि हम लोग VENN DIAGRAM को कवर कर रहे हैं, राइट। और VENN DIAGRAM में हम पढ़ रहे हैं अभी टाइप नंबर वन। ठीक है, अभी हमारा टाइप नंबर वन चल रहा है। इससे पहले अगर हम बात करें तो हमने टोटल बीस क्वेश्चंस को कवर कर लिया था, राइट। इस वीडियो में ये आपका VENN DIAGRAM का पार्ट नंबर सेकंड होगा और इस वीडियो के थ्रू हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से लेकर क्वेश्चन नंबर फोर्टी तक। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है ये सेशन आपके लिए, because उसमें कई सारे ऐसे क्वेश्चंस भी होंगे जो आपने इससे पहले अगर कभी नहीं करे हैं तो हो सकता है कि आज आप गलत कर दो। ठीक है, ये भी चांस है और फिर ये भी है चांस कि आप इसको सही भी कर दो। लेकिन जो लोग सही कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, एक बार उनका एक्सप्लेनेशन आप सुन लेना, ठीक है, जो मैं आपको बताऊंगा। और अगर किसी का गलत भी हो रहा है तो कोई बात नहीं, उनके लिए और अच्छी चीज़ है कि आपको नई चीज़ सीखने को मिलेगी, राइट। तो हमें क्या करना है, हमें चीज़ों को पॉजिटिव वे में ही लेकर हमेशा चलना होता है। ओके, तो अब जल्दी से शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहला अगर आप देखो तो लिक्विड है, मिल्क है और रिवर वाटर है, है ना। हमें इसमें VENN DIAGRAM को बनाना है। कुछ बच्चों की ये सोच होती है कि ये कोर्स इंग्लिश में ही है, हिंदी में नहीं है, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्त। ठीक है, आप सभी को ये चीज़ पता होनी चाहिए कि मेरा एक्सप्लेनेशन जो है वो बाइलिंगुअल रहता है। Okay, I am pretty much able to speak in English as well as in Hindi, okay, and I am explaining in both the languages the same content, right? तो इसमें कोई ऐसा इशू नहीं है कि आप, आप ये सोच रहे हो कि सिर्फ इंग्लिश है या सिर्फ हिंदी है, ऐसा कुछ भी नहीं है, राइट। ये सिर्फ इसलिए होता है कि हम इंग्लिश और हिंदी दोनों चीज़ें एट अ टाइम बोर्ड पे नहीं लिख सकते हैं, because फिर वो स्पेस बहुत कंज्यूमिंग हो जाएगा और फिर एक्सप्लेनेशन के लिए जगह नहीं बचेगी, राइट। तो इसलिए बेहतर अप्रोच ये होती है कि इंग्लिश में लिखा जाए और हिंदी में उसे एक्सप्लेन करा जाए। ओके, तो देखो, लिक्विड का मतलब आप सबको पता है तरल पदार्थ, जो द्रव पदार्थ होता है उसको। मिल्क मतलब दूध है, रिवर वाटर का मतलब नदी का पानी है। ठीक है, तो VENN DIAGRAM बनाना है। देखो, आप सभी को पता है कि जो मिल्क है वो लिक्विड होता है। ठीक है, आपको सबको पता है कि मिल्क जो है वो लिक्विड होता है। अब यहाँ पे ये मत सोचना सर मिल्क का जो पाउडर होता है वो तो जो है पाउडर फॉर्म में होता है, है ना, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे मिल्क पाउडर वाले फॉर्म की बात नहीं हो रही है, यहाँ मिल्क जो है लिक्विड मिल्क है उसकी बात हो रही है। ठीक है, तो जो मिल्क हो गया, आपको पता है कि मिल्क एक डिफरेंट एंटिटी है, ऐसे ही रिवर वाटर जो है वो भी एक अलग एंटिटी है, है ना। तो मिल्क अलग, रिवर वाटर अलग, और ये दोनों के दोनों स्टूडेंट्स किसका हिस्सा हो गए बताइए? ये दोनों के दोनों लिक्विड्स का हिस्सा हो गए। ठीक है, तो अगर ऐसा है तो हम लोग फिर से यहाँ पर चार तक क्वेश्चंस लिख रहे हैं। ठीक है, तो फर्स्ट का आंसर कौन सा होगा? ये वाली अप्रोच, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो होगा वो यहां पे करेक्ट माना जाएगा। ठीक है, सबको समझ में आ रहा है, है ना? उम्मीद करता हूं कि चीजें क्लियर हो रही होंगी आपको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फटाफट, देखो ध्यान से।
लिखा हुआ है डॉक्टर है, लॉयर है और प्रोफेशनल है, ठीक है। अगर हम डॉक्टर, लॉयर और प्रोफेशनल की बात करें तो इसमें अब आपको कुछ चीज़ों को ध्यान देना है। जैसे अगर यहाँ पर डॉक्टर के साथ टीचर आ जाता, ठीक है, जैसा कि आपने पिछले वाले लेक्चर में देखा भी होगा कि हमने डॉक्टर और टीचर वाला एक VENN DIAGRAM किया था। तो याद रखिएगा डॉक्टर और टीचर हमेशा कॉमन में आते हैं, हमेशा सम के केस के साथ जुड़ते हैं, है ना। लेकिन डॉक्टर के साथ और ऐसा कोई भी प्रोफेशन नहीं है जो सम के साथ जुड़े, ठीक है। जैसे डॉक्टर है, लॉयर है, है ना, जैसे डॉक्टर है, नर्स है, तो ये आप कभी नहीं इनको जोड़ोगे, आप हमेशा इनको क्या करोगे, अलग-अलग करोगे, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि ये जो हैं दोनों के दोनों डिफरेंट प्रोफेशंस होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखिए। तो कहीं पर भी ऐसा नहीं होता कि किसी लॉ INSTITUTE में कोई डॉक्टर पढ़ा रहा है, ठीक है, या फिर कहीं पे ऐसा नहीं होगा कि कोई डॉक्टर जो है वो, अ, जो है मतलब सॉरी कोई लॉयर जो है वो, अ, क्या नाम है डॉक्टर वाले यानी कि जो हॉस्पिटल्स होते हैं वहाँ पर आके प्रैक्टिस कर रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। अच्छा, ये बिल्कुल मत सोचना कि यहाँ पे अगर कुछ लॉयर्स ने मान लीजिए लॉ में पीएचडी कर रखी है तो वो तो डॉक्टर कहलाएगा, तो बिल्कुल कहलाएगा, लेकिन फिर वही बात, यहाँ पर जो डॉक्टर है ना वो मेडिकल वाले प्रोफेशन की बात हो रही है, इस पॉइंट को ध्यान रखो, ठीक है। मेडिकल प्रोफेशन वाले डॉक्टर की बात हो रही है और लॉयर भी आपको पता है कि वकील को कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो ऐसी कंडीशन में क्या हो जाएगा कि डॉक्टर एक अलग प्रोफेशन होता है, लॉयर जो है वो एक अलग प्रोफेशन होता है, और ये दोनों के दोनों ही कैसे हैं, प्रोफेशनल्स हैं, यानी कि व्यवसायिक लोग हैं, ठीक है। अपने ही, अ, व्यवसाय में दोनों डिफरेंट डिफरेंट जो व्यवसाय हैं उसमें ये अपना कमांड रखते हैं और अपना बेस्ट देने की कोशिश भी करते हैं। समझ में आ रहा है आप सभी को? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि डॉक्टर, लॉयर और प्रोफेशनल के लिए ये वाला VENN DIAGRAM, यानी कि अगेन आपका सेकंड वाला आंसर ही सही होगा, ठीक है, दिस वन। नेक्स्ट देखिए लिखा है बुक, स्टेशनरी एंड प्रिंटर। इसकी अगर हम बात करें तो अब आप देखो बुक है, स्टेशनरी है, तो बुक जो होता है पेन, पेंसिल, शार्पनर, है ना, ये आपका जो होता है क्या कहते हैं कंपास वगैरह, ठीक है, ये सारे के सारे जो हैं ये सब किसके आइटम है, स्टेशनरी के आइटम है। मतलब पढ़ने लिखने से संबंधित जितने भी आइटम्स होते हैं, है ना, all that stuff which is related to, uh, somewhat like education, तो फिर वो किसमें आ जाएगा, all these stuff come, comes under the category of, uh, stationery, ठीक है। तो इसको हम स्टेशनरी के अंडर ले लेंगे, सिंपल सी बात है। एंड, uh, प्रिंटर की अगर बात करी जाए, सो आप कह सकते हो कि sir printer, uh, we can also use printer, uh, as a, as education stuff, है ना, uh, एज एन एजुकेशनल स्टफ, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, ठीक है। अगर हम एजुकेशनल स्टफ की बात कर रहे हैं तो प्रिंटर का यूज भले आप कर सकते हो प्रिंटिंग के लिए, you can use printer for the printing purposes, right. For example you have some content, okay, some, uh, soft copies and you want all those, uh, you know soft copy, uh, in hard form, तो आप उसको प्रिंट कर सकते हो। लेकिन प्रिंटर जो है वो एक आप कह सकते हो कि हार्डवेयर में डिवाइस में आ जाती है, है ना, प्रिंटर एक हार्डवेयर डिवाइस है, तो हम उसको कभी भी, अ, ये नहीं कह सकते कि वो एक स्टेशनरी का आइटम है, समझ रहे हो। तो इसलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे कि बुक जो है, okay, book can pretty much come under the स्टेशनरी, है ना, लेकिन प्रिंटर जो है स्टूडेंट्स वो अलग हो जाएगा, इसको ध्यान रखो, ठीक है। तो बुक जो है वो स्टेशनरी में आ जाएगा, लेकिन जो आपका प्रिंटर है that is different, है ना। तो ये चीज आपको समझनी है। और अगर ये डिफरेंट है तो आपका सही आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे। तो थर्ड का सही आंसर इज थर्ड। क्लियर हो रहा है? चलो नेक्स्ट देखते हैं। टी-, अ, टाई है, शर्ट एंड शू है, ठीक है, टाई शर्ट और शू। अब आप बताओ क्या किसी शर्ट को टाई कह सकते हो, या किसी टाई को आप शू कह सकते हो, क्या किसी शू को शर्ट कह सकते हो, या किसी टाई को शू कह सकते हो? बिल्कुल भी नहीं। मतलब टाई एक अलग ऑब्जेक्ट है, है ना, शर्ट एक अलग ऑब्जेक्ट है और शू जो है वो एक अलग ऑब्जेक्ट है। मतलब तीनों में आपस में कोई भी रिलेशन नहीं है। There is no, uh, relation in between, uh, T, uh, sorry, in between tie and shirt, okay, और शर्ट एंड शू, या फिर, uh, टाई एंड शूज। समझ में आ गया? तो इनमें आपस में कोई भी रिलेशन नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में आपका जो सही आंसर होगा दैट विल बी टेंथ, ठीक है, दसवां जो होगा वो आपका सही हो जाएगा। क्लियर हो रहा है सभी को? चलिए नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करेंगे। तो नेक्स्ट भी आपका काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ध्यान से समझेंगे। फिफ्थ देखिए, यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ जो होगा, लिखा हुआ है hydrogen water and atmosphere. Important question है, ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन है। मैं यहाँ पे, अ, वन टू थ्री फोर फाइव की फॉर्म में लिखूंगा, ठीक है, बाकी आप समझ लीजिएगा कि वो ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स इस फॉर्म में ही है, है ना। हाइड्रोजन वाटर और एटमॉस्फेयर, तो ये बहुत अच्छा है, ध्यान से समझो। अगर हम बात करें पानी की, वाटर की, तो क्या वाटर में हाइड्रोजन का कंटेंट होता है? हाँ बिल्कुल होता है, बिकॉज फॉर्मूला ही है एच टू, है ना, कंपाउंड है। देखो तो वाटर जो है उसमें हाइड्रोजन की फॉर्म जरूर होगी, तो हमने ये काम कर दिया, ठीक है। अब आप देखो आगे, अगर हम यहाँ पे एटमॉस्फेयर की बात करें तो यहाँ जो एटमॉस्फेयर है वो अर्थ के एटमॉस्फेयर की बात हो रही है। समझ में आ रहा है? जब आप इसके एक्सप्लेनेशन पे जा रहे हो तो आप यहाँ पे अर्थ के एटमॉस्फेयर की बात करोगे, ये नहीं कि सन का एटमॉस्फेयर ले लो या कहीं किसी और प्लैनेट का एटमॉस्फेयर ले लो, उसकी हम बात बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम एटमॉस्फेयर की बात करें तो हमारे एटमॉस्फेयर में हाइड्रोजन है, हाँ बिल्कुल है, तो अगर है तो फिर ये दोनों जरूर बनेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं एटमॉस्फेयर की और, अ, पानी की, ठीक है। तो क्या हमारे एटमॉस्फेयर में पानी भी है? हाँ बिल्कुल है। आप अगर देखो तो बादल वगैरह हमारे एटमॉस्फेयर में आते हैं, हिस्सा है हमारे, और बादलों में क्या होता है, वेपर का कंटेंट होता है, है ना, वाटर वेपर का कंटेंट होता है, तो पानी एक फॉर्म आ गया, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि हाँ यार एटम, अ, एटमॉस्फेयर और पानी में भी एक रिलेशन होता है, मतलब इन तीनों में सम का रिलेशन आ रहा है, और अगर सम का रिलेशन आ रहा है तो ऐसी कंडीशन में क्या हो जाएगा, बेस्ट आंसर आपका एटमॉस्फेयर, हाइड्रोजन और साथ ही साथ में क्या हो जाएगा बताइए, अ, वाटर, ठीक है। क्लियर हो गया? तो इन तीनों में जब सम आ रहा है तो इसलिए आपका बेस्ट आंसर ये बनेगा। अब देखो बाकी जो पानी है हमारे अर्थ पे तो पानी है ही है, है ना, बाकी पानी किसी और प्लैनेट पे भी हो सकता है, कहीं और भी हो सकता है, ऑब्वियस सी बात है। हाइड्रोजन की बात करें, हमारे एटमॉस्फेयर में तो है ही है, बाकी हाइड्रोजन, अ, यूनिवर्स में कहीं पे भी हो सकती है। सन की अगर बात करें, है ना, वहां पर तो सोर्स ही है हाइड्रोजन का हीलियम में कन्वर्जन, न्यूक्लियर जो फ्यूजन की रिएक्शन होती है, न्यूक्लियर, अ, फ्यूजन की रिएक्शन होती है वहां पे, ठीक है। एटमॉस्फेयर, हमारा एटमॉस्फेयर तो है ही है, बाकी और भी एटमॉस्फेयर हो सकते हैं दूसरे, और हमारे एटमॉस्फेयर में पानी भी है और हाइड्रोजन भी है, इसलिए बेस्ट आपका ये वाला डायग्राम बनेगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखो। तो 25 का आंसर हो जाएगा आपका कौन सा बताइए, ऑप्शन नंबर फिफ्थ, ठीक है। तो 5 का आपका आंसर भी है फिफ्थ। चलिए 6 7 8 9 और 10 देखेंगे। चलिए होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा। कोई भी डाउट हो कमेंट कर सकते हैं आप लोग। देखो 6 7 8 9 एंड 10, देखिए आंसर लिखा हुआ है income tax, sorry bat, mammal and bird, again important है। अगर हम बात करें बैट की, मैमल की और बर्ड की, तो आपको पता है कि जो बैट है वो एक बर्ड नहीं है, है ना। लास्ट वाले, अ, लेक्चर में मैंने इस बात को अच्छे से एक्सप्लेन करा है कि जो चमगादड़ होता है, बैट जो होता है वो बर्ड नहीं है, बल्कि बैट क्या है, एक मैमल है, है ना। चमगादड़ किस में आता है, एक स्तनपायी में आता है, मैमल है, क्योंकि इनमें मैमरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं। लेकिन जो बर्ड्स हो गए वो डिफरेंट हो गए, है ना। बर्ड्स जो हो गए वो डिफरेंट हो गए बिकॉज बर्ड्स में मैमरी ग्लैंड्स नहीं होती हैं। समझ में आ गया आपको? तो बैट जो है वो एक मैमल है लेकिन बर्ड डिफरेंट है, और अगर ऐसा हुआ तो आपका सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा बताइए, थर्ड वाला आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। सेवन देखो, यानी कि 27, income tax, GST, import duty, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है सीजीएल का, ठीक है। तो अब अगर आपको यहाँ पे टैक्सेस के बारे में इंफॉर्मेशन है, अब ये इकोनॉमी से रिलेटेड हो गया है ना, if you have a good understanding of, uh, direct and indirect taxes then you can easily make the diagram for this particular question, है ना। अब, uh, we can see that there are three variables, okay. The first one is income tax. Income tax, you know that it's a kind of a direct tax, okay, you pay it directly, है ना, जिसके ऊपर आता है, जिसके ऊपर लायबिलिटी है वही पे करेगा, है ना। लेकिन जीएसटी की बात करेगा तो जीएसटी इनडायरेक्ट टैक्स है, जिसके ऊपर आता है जरूरी नहीं है कि वो पे करे, है ना, दूसरे के थ्रू ही पे कराया जाएगा। समझ में आ रहा है? जैसे अगर शॉपकीपर की बात करें तो हम वहाँ पे जाके सर्विसेज ले रहे हैं, खा पी रहे हैं, है ना, तो हम क्या कर रहे हैं, हम उसको, अ, रेस्टोरेंट के मालिक को पे कर रहे हैं सर्विस चार्ज के फॉर्म में। अ, जैसे पहले आपको पता है कि वैट लगता था, है ना, उस फॉर्म में, तो मतलब, अ, बियर तो किसी और के, सॉरी, अ, उसका लाइबिलिटी तो किसी और के ऊपर है, लेकिन बियर कोई और कर रहा है, तो ये सब चीज़ें होती थी, तो इनडायरेक्ट टैक्सेस में आ जाता था, ठीक है। अ, खैर income tax, GST, import duty की अगर हम बात करें तो आपको पता है कि इनकम टैक्स तो अलग है बिकॉज ये एक, अ, डायरेक्ट टैक्स हो गया, और जीएसटी इसलिए अलग है बिकॉज ये इनडायरेक्ट टैक्स है। तो पहली बात तो यही क्लियर हो गया कि ये अलग है वो अलग है, है ना। अब हम बात करते हैं इंपोर्ट ड्यूटी की। इंपोर्ट ड्यूटी बेसिकली वो होती है जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट जब होता है उसके ऊपर लगाई जाती है। कोई चीज़ बाहर से आ रही है, बेची जा रही है बाहर, उस पर जो टैक्स लगता है उसको इंपोर्ट ड्यूटी कहते हैं। तो ना तो वो इनकम टैक्स है ना ही वो जीएसटी है, तो इंपोर्ट ड्यूटी क्या हो जाता है, अलग हो जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा इन तीनों के लिए ये वाला डायग्राम बेस्ट होता है। इंपोर्ट ड्यूटी अलग है स्टूडेंट्स, जीएसटी अलग है और इनकम टैक्स अलग होता है, ठीक है। और अगर ये है तो आपके लिए बेस्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर टेंथ, यानी कि सेवन्थ के लिए सही आंसर है ऑप्शन नंबर टेंथ, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब हम लोग। क्वेश्चन नंबर एट यानी कि ट्वेंटी एट की बात करेंगे। देखो लिखा हुआ है legume seed, kidney bean and pears, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। लेग्यूम बीन की बात हो रही है, किडनी बीन्स की बात हो रही है, पियर। पियर्स का मतलब आपको पता है यहाँ पे, अ, जो पियर है वो मटर की बात हो रही है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें किडनी बीन, तो किडनी बीन का मतलब आपको पता होगा राजमा, ठीक है, किडनी बीन्स राजमा जैसे है ना, उसकी बात हो रही है। और लेग्यूम सीड, लेग्यूम सीड भी एक तरह के बीज होते हैं, ठीक है। तो इसमें जब ये क्वेश्चन पूछा गया, ये भी सीजीएल का पूछा गया क्वेश्चन है, तो आपको सिंपल ध्यान रखना है कि तीनों के तीनों डिफरेंट होते हैं, इनमें आपस में कोई भी रिलेशन नहीं होता, ठीक है। तो ऑफकोर्स पीएस डिफरेंट हो जाएगा, लेग्यूम सीड अलग हो जाएगा, किडनी बीन्स डिफरेंट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे आंसर होगा और मतलब आपका सही आंसर यहाँ पर भी टेंथ होने वाला है, ठीक है, because इसमें कोई आपस में रिलेशन ही नहीं है, ठीक है। अगर आप इमेज चा-, चाहते हैं तो आप गूगल पे इमेज डाल सकते हो, आपको दिख जाएगा, ठीक है। चलिए फिर आपसे कह रहा है कैप, पेंसिल और एप्पल, अगेन वही चीज, ठीक है। कैप एक डिफरेंट एंटिटी है, एप्पल एक डिफरेंट एंटिटी है, और अगर हम बात करें पेंसिल की तो पेंसिल एक अलग एंटिटी है। इन तीनों का आपस में कोई भी रिलेशन नहीं है, that means again इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, नाइन्थ का टेंथ ही हो जाएगा, ठीक है। समझ गए आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, क्रिकेटर है, मेल है और एक्टर है। अब ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन, ठीक है, ध्यान से देखो, क्रिकेटर, मेल और एक्टर अच्छा है क्यों? क्योंकि देखो अगर हम बात करें मेल, सबसे पहले मेल्स को बना लेते हैं। क्या मेल, कुछ मेल जो हैं वो क्रिकेटर होंगे या सारे के सारे दुनिया के मेल क्रिकेटर हैं? तो आप खुद कहोगे सर कुछ ही होंगे। तो अगर कुछ होंगे तो हमने यहाँ पे क्रिकेटर बना लिया कि कुछ मेल जो है वो क्या हो गए भाई, क्रिकेटर हो गए। समझ में आ रहा है? अब अगर हम बात करें एक्टर की, यहाँ पे एक्टर की बात हो रही है, एक्ट्रेसेस की बात नहीं हो रही, तो इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है आपको। तो कुछ ही तो मेल होंगे जो एक्टर होंगे, कि दुनिया के सारे के सारे मेल जो है वो एक्टर हैं, ऐसा तो नहीं है। तो अब यहाँ पर क्या हो गया कि कुछ जो मेल हैं वो क्या हो गए, एक्टर्स हो गए। समझ में आ गया। लेकिन अब आप कहोगे सर विराट कोहली, विराट कोहली तो क्रिकेट भी खेलता है बहुत अच्छी और एडवर्टाइजमेंट्स में भी आता है, हो सकता है कल को विराट कोहली की कोई पिक्चर भी आ जाए तो वो एक्टर बन जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि जब तक देखो कोई एक इंसान जिस प्रोफेशन में होता है उसका प्रोफेशन वही माना जाता है, ठीक है ना। जैसा अगर मैं आपको बात बोलूं तो विराट कोहली जब भी जाने जाएंगे तो एज अ क्रिकेटर जाने जाएंगे जब तक वो संन्यास नहीं लेते हैं और अपनी, अ, इमेज, अ, अच्छी बनाए हुए हैं एज अ क्रिकेट में, तब तक वो एज अ क्रिकेटर ही जाने जाएंगे। समझ में आ गई बात। दूसरी बात, अगर जैसे हम बात करें नवजोत सिंह सिद्धू, ठीक है, तो अब नवजोत सिंह सिद्धू जब तक क्रिकेट में थे तब तक तो क्रिकेटर थे, लेकिन अब उन्होंने क्रिकेट से ले लिया संन्यास और अब वो पॉलिटिश-, अ, पॉलिटिक्स में आ चुके हैं, तो वो पॉलिटिशियन है। तो अब आप नवजोत सिंह सिद्धू को ये नहीं कहोगे कि वो क्रिकेटर है, अब वो क्या है, एक पॉलिटिशियन है, because उनका वो प्रोफेशन खत्म हो गया, एक नया प्रोफेशन शुरू हो गया। तो भले विराट कोहली, ठीक है, अ, being in the profession of cricket, okay, he is making so many advertisements, okay, uh, he is, uh, he has you know so much products, ठीक है, उसके पास बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं एंड, uh, आप कह सकते हो कि वो बहुत सारे जो कंपनीज होती हैं जैसे फ्लिपकार्ट है या मान्यवर मोहे आपने देखा होगा ना, मान्यवर वगैरह की शेरवानी आती हैं, तो कई सारे ऐसे हैं, ठीक है, अ, प्रोडक्ट्स जिनका वो ब्रांड एम्बेसडर भी हैं उनकी, अ, कंपनीज के। तो भले वो एक्टिंग कर रहे हैं, है ना, even though he is doing some call, uh, some you know advertisements for those companies, still he is not an actor. उसको हम एक्टर नहीं बोलने वाले, क्यों? क्योंकि वो एक प्रो-, फुल टाइम क्रिकेटर हैं, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। तो विराट कोहली बिल्कुल भी एक्टर नहीं होंगे यहाँ पर, समझ में आ रहा है आपको? तो क्रिकेटर अलग है, एक्टर अलग हो गया और वो दोनों मेल में आ जाएंगे। बाकी के मेल क्या करेंगे? बाकी के मेल टीचर हैं, डॉक्टर हैं, लॉयर हैं, बाकी अदर प्रोफेशंस में। समझ में आ रहा है आपको? तो ये आपका क्लियर हो गया, ठीक है। और अगर ये हो जाएगा तो आप देखो सही आंसर यहाँ पर आप क्या बनाने वाले हो, तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा that will be what, I guess यहाँ पर ये वाला, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो टेंथ का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्लियर हो रहा है सबको अच्छे से? चलो नेक्स्ट देखते हैं हम लोग फटाफट। तो हमने टोटल थर्टी तक क्वेश्चंस यहाँ पे कर लिए हैं। नेक्स्ट देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, टोटल हम थर्टी वन से लेके थर्टी सिक्स तक जो क्वेश्चन है उनको हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, लिखा है जीप है, कार है, फोर व्हीलर है, तो इसमें क्या होगा? तो अब आप देखो jeep is different, car is different and दोनों के दोनों किस में आते हैं? फोर व्हीलर्स में आ जाते हैं, क्योंकि जीप में भी चार पहिए, कार में भी चार पहिए, तो ऑफकोर्स सीधी सी बात है कि भाई जीप और कार दोनों के दोनों किस में आ जाएंगे? फोर व्हीलर। आप किसी कार को जीप नहीं कहोगे, किसी जीप को कार नहीं कहोगे, तो ऑफकोर्स यही बेस्ट है, यानी कि आपका सेकंड वाला आंसर सबसे सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए question number thirty two, reptiles, lizard and lion. Reptiles कहा जाता है स्टूडेंट्स स्तनधा-, स्तनपाइयों को, ठीक है, नहीं स्तनधारी, सॉरी स्तनधारी आई गेस रेप्टाइल्स को हिंदी में बोलते हैं। हम्म, जैसे आपने देखा होगा जो रेंग के चलने वाले, ठीक है, स्तनधारी भी नहीं है, स्तनपाई भी नहीं है, वो तो मैमल्स को कहते हैं। I I am sorry for that, I really apologise. जो रेप्टाइल्स होते हैं उनको सरीसृप बोला जाता है, एग्जैक्टली यस, थोड़ा मेरा माइंड से हट गया था वर्ड, तो रेप्टाइल्स को सरीसृप कहते हैं, ठीक है, मतलब जो रेंग के चलें वो सारे के सारे सरीसृप, जैसे स्नेक है, लिजर्ड है, है ना, तो ये सारे क्या होते हैं, रेंग के चलते हैं। तो अगर ये रेंग के चल रहे हैं तो ये सारे के सारे किस में आ जाएंगे, रेप्टाइल्स में आ जाएंगे। क्लियर हो रहा है आपको? अच्छा, तो लिजर्ड जो होती है, छिपकली जो होती है, वो रेंग के चलती है, ठीक है, तो वो क्या हो गई, वो हो गई आपकी रेप्टाइल। किस में आ गई वो बताइए, वो रेप्टाइल्स में आ गई। क्लियर हो रहा है? अब उसने आपसे बोला कि लॉयन, अब लॉयन थोड़ी रेप्टाइल है, है ना, तो लॉयन आपका डिफरेंट हो जाएगा, लॉयन तो मैमल में आ गया, ठीक है, तो ये अलग हो गया और ये आपका यहाँ पर लिजर्ड है, ये लॉयन है। क्लियर हो रहा है? तो लिजर्ड रेंग के चलती है, रेप्टाइल फैमिली में आती है, और लॉयन मैमल फैमिली में आते हैं, इसलिए डिफरेंट। क्लियर? चलिए, तो अगर ये होगा तो यानी कि बेस्ट आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा बताइए, थर्ड हो जाएगा, ठीक है। फिर देखो लिखा हुआ थर्टी थ्री, बायो है, साइंस एंड सब्जेक्ट है। बहुत इजी क्वेश्चन, आप सब जानते हो कि बायो क्या है, बायो एक साइंस है, है ना। बायो एक क्या है, बायो जो है वो एक हिस्सा है किसका, ऑफ कोर्स एक साइंस का, ठीक है। बायो एक प्रकार की साइंस है, है ना, जैसे फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, तो ये सारे के सारे साइंस का पार्ट है। और साइंस खुद एक कौन है, तो साइंस खुद एक सब्जेक्ट है, यानी कि तीनों में क्या हो जाएगा, तीनों में यूनिवर्सल कॉमन बनेगा, यानी कि ऑल बनेगा। समझ में आ रहा है? तो अगर ऑल बनेगा तो ऐसी कंडीशन में बेस्ट आपका कौन सा हो जाएगा डायग्राम, सेवंथ नंबर। तो थर्ड का आपका आंसर हो जाएगा सेवंथ वाला पार्ट। समझ पा रहे हो? चलिए नेक्स्ट पार्ट देखेंगे हम लोग फटाफट।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर्थ देखिए लिखा हुआ है sales tax, GST and service tax, ठीक है। अब ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर बात करें कि सेल्स टैक्स, जीएसटी और सर्विस टैक्स में क्या डिफरेंट होने वाला है, ठीक है, तो अगर हम बात करें जीएसटी और सर्विस टैक्स, ठीक है, तो जो सर्विस टैक्स है ना, सर्विस टैक्स, इसको इंक्लूड कर लिया गया है किसके अंदर बताओ, जीएसटी के अंदर। समझ में आया? सर्विस टैक्स को हमने जीएसटी में इंक्लूड कर लिया। इतना ही नहीं, जो हमारा सेल्स टैक्स है इसको भी हमने किसमें, सेल्स टैक्स को भी हमने किसमें इंक्लूड कर लिया, जीएसटी में। मतलब सर्विस टैक्स, ये एस आर को हम सर्विस के बोल रहे हैं और ये सेल्स टैक्स है हमारा, ठीक है। तो सर्विस टैक्स, सेल्स टैक्स, इन दोनों में आपस में कोई रिलेशन नहीं है और ये दोनों के दोनों हमने किसमें इंक्लूड कर लिया, जीएसटी में। तो ये हमारा बेस्ट डायग्राम बनेगा, ठीक है। मतलब ये दोनों के दोनों किसमें आ चुके हैं, जीएसटी में आ चुके हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। और अगर ये दोनों जीएसटी में आ चुके हैं तो आपका आंसर यहाँ से कौन सा सही हो जाएगा बताइए, सेकंड नंबर, ठीक है। तो फोर्थ का जो सेकंड आपका हो जाएगा आंसर वो क्लियर है, ठीक है। तो सेल्स टैक्स, सर्विस टैक्स दोनों डिफरेंट हैं और ये दोनों के दोनों किसका पार्ट हो चुके हैं आज, जीएसटी का, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, लिखा हुआ देखिए <clears throat> एनिमल, लेपर्ड एंड लॉयन, ठीक है। अब आपको पता है एनिमल मतलब जंतु होता है, लेपर्ड का मतलब, लेपर्ड को बोलते हैं हम तेंदुआ, ठीक है, तेंदुए को लेपर्ड कहा जाता है और लॉयन आप सबको पता है, ठीक है, शेर भाई साहब हमारे। तो जो लेपर्ड है वो अलग है और जो लॉयन है वो अलग है, ये दोनों के दोनों डिफरेंट है। लेपर्ड जो है वो कैट फैमिली से आता है, है ना, लॉयन, ये टाइगर, ये सब जो है, ये सब क्या है, ये सब कैट फैमिली के, अ, होते हैं, लेकिन फिर भी एनिमल्स तो दोनों डिफरेंट है, दोनों स्पीशीज अलग हो गई और ये दोनों के दोनों किसमें आ गए बताइए, एनिमल में आ गए, ठीक है। क्लियर हो रहा है? जैसे मान लीजिए आ जाए लेपर्ड, टाइगर और एनिमल, तो अब आपको क्या करना है, लेपर्ड अलग, टाइगर अलग और दोनों क्या है, एनिमल्स हैं, ठीक है। तो ये वाला बेस्ट हो गया, यानी कि यहाँ पर भी आपका सेकंड वाला आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो लिखा हुआ है ग्रीन है, मैंगो है एंड फ्रूट है। अब इसकी अगर हम बात करें तो अब यहाँ पे बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखो। मैंगो, जितने भी मैंगो होंगे इस दुनिया के वो सारे के सारे क्या होंगे, फ्रूट होंगे, मानते हो आप? जितने मैंगो हैं इस दुनिया के वो सबके सब फ्रूट है, ऑब्वियसली बात है, कच्चे हों या फिर पक्के हों फर्क नहीं पड़ता, बट है तो फ्रूट ही। दूसरी बात, अगर हम बात करें यहाँ पे ग्रीन की, तो आपने देखा होगा कि कुछ फ्रूट ग्रीन भी होते हैं, जैसे नाशपाती आपने देखा होगा, है ना। तो नाशपाती जो है वो हरी होती है, ऑफकोर्स होती है। अमरूद आपने देखा होगा, अमरूद भी क्या होता है, हरे रंग का होता है, है ना। तो मतलब मैं मानता हूं कि भाई फ्रूट और ग्रीन में अगर रिलेशन बनाना हो तो सम का रिलेशन से सेटिस्फाई हो जाएगा, मतलब कुछ ग्रीन चीजें फ्रूट होती हैं, कुछ फ्रूट ग्रीन होते हैं, ये बात निकल रही है। अब जरा मैंगो की बात करते हैं, क्या कुछ मैंगो भी ग्रीन होते हैं? अरे बिल्कुल होते हैं, पकने से पहले हर एक मैंगो ग्रीन होता है, है ना। तो अगर ऐसी बात है तो हम कह सकते हैं कि भाई ग्रीन को हमें ऐसे लेना चाहिए। अगर हम ग्रीन को ऐसे लेंगे तो फ्रूट और ग्रीन में भी सम आ गया, मैंगो और ग्रीन में भी सम आ गया, और यहां पे कौन आ गए, यहां पर ऐसे मैंगो आ गए जो फ्रूट तो हैं ही हैं, ठीक है, लेकिन साथ साथ में कौन है, ग्रीन भी है। भाई सारे के सारे आम तो हरे हो नहीं सकते, कुछ ही तो आम हरे होंगे, तो ऑब्वियस सी बात है, लेकिन सारे के सारे आम फ्रूट भी होंगे, ठीक है, और फ्रूट और मैंगो में सम भी देना है आपको तो ऐसे ही दे पाओगे आप, ऑब्वियस सी बात है। क्लियर हो गया आपको पॉइंट? तो ये क्लियर हो गया। अगर ये क्लियर है तो इसमें सबसे बेस्ट आंसर कौन सा होगा बताइए? इसमें सबसे बेस्ट आंसर होगा आपका देखिए सिक्स नंबर, ठीक है, सिक्स नंबर इज बेस्ट, तो सिक्स का आंसर भी सिक्स ही होगा, मतलब थर्टी सिक्स के लिए आपका सिक्स नंबर आंसर क्लियर है, सही हो गया।
नेक्स्ट मूव करेंगे। देखो क्वेश्चन नंबर 37 की बात करेंगे अब हम। तो क्वेश्चन नंबर 37 में कह रहा है कि बुल एनिमल एंड कार्निवोरस। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इसको गलत करने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि एक एक्सपीरियंस होता है, है ना। स्टिल अगर आप थोड़ा सा व्यवहारिकता, थोड़ी सी नॉलेज अगर आपके अंदर है तो फिर आप इसको सही भी कर सकते हो, लेकिन आप सीखने आए हैं तो कोई बात नहीं। देखो होता क्या है कि बुल एनिमल और कार्निवोरस, लोग क्या करते हैं, बच्चे क्या बनाते हैं कि जो कार्निवोरस होते हैं ना उनको आप डाल देते हो एनिमल्स में, और गलत भी नहीं है, क्योंकि कार्निवोरस का मतलब होता है मांस का भक्षण करने वाले जंतु, जैसे शेर है, है ना, जैसे आपका भेड़िया है, ये सब जो है ये सब मांस का भक्षण करते हैं, शुतुरमुर्ग है, है ना। तो ये वो सारे के सारे एनिमल्स हो गए या बर्ड्स हो गए जो कि किस में आ जाएंगे, कार्निवोरस में आ जाएंगे, जो सिर्फ और सिर्फ मांस खाते हैं या फिर फ्लेश वगैरह खाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें बुल की, तो बुल भी तो एक एनिमल है, तो मतलब हमने क्या करा, कार्निवोरस अलग कर दिया, बुल अलग कर दिया, because bull जो है ना वो मांस भक्षी नहीं है, बुल जो है वो आ, मांस नहीं खाता, तो इसलिए बुल को डिफरेंट कर दिया हमने, ठीक है। लेकिन अगर आपने ये बना दिया तो ये गलत हो जाएगा। इसका रीजन सुनिए, ये गलत इसलिए हो जाएगा स्टूडेंट्स क्योंकि हर चीज, हर कार्निवोरस सिर्फ एनिमल नहीं है। कार्निवोरस जो है मांस भक्षण करने वाले, वो सिर्फ एनिमल नहीं होते, बल्कि कुछ ऐसे पौधे, कुछ ऐसे प्लांट्स भी हैं स्टूडेंट्स जो कि कार्निवोरस होते हैं। आप गूगल पर सर्च करो कार्निवोरस प्लांट, आपके सामने बहुत सारे आएंगे। आपने देखा होगा, मैं आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे अगर आपने देखा होगा इस तरह का एक प्लांट होता है जो ऐसे मुंह खोलता है, है ना, और जब उसके पास कोई हनी बी या कोई भी या कोई इंसेक्ट वगैरह आया तो एकदम से उसके पास आया, ठीक है, और फिर वो एकदम बंद हो जाते हैं, है ना, इस तरह से वो क्या होता है, एकदम से बंद हो जाते हैं। तो वो इसलिए होता है क्योंकि अमोनिया फिर जो है नाइट्रोजन वगैरह वो उसके बॉडी से ही लेते हैं एक्चुअली वो। तो ये जितने भी होते हैं ये कार्निवोरस प्लांट्स कहे जाते हैं, है ना। तो ये भी तो मांस का ही भक्षण कर रहे हैं क्योंकि उसी के थ्रू ये अपना जो है काम चला रहे हैं, अपना जो खाना पीना सब उसी के थ्रू बना रहे हैं, है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि क्या कार्निवोरस जो होते हैं वो सिर्फ एनिमल्स नहीं होते बल्कि प्लांट्स भी होते हैं। तो अगर ऐसी बात है ना तो कार्निवोरस और एनिमल्स में सम का रिलेशन आएगा। समझ में आ गई बात कि कुछ एनिमल्स, कुछ कार्निवोरस ही एनिमल्स होते हैं, बाकी कार्निवोरस में प्लांट्स आ गए, है ना। लेकिन बुल तो सारे के सारे एनिमल्स होते हैं, तो ये बेस्ट हो गया आपका, ठीक है, ये क्या हो गया, बेस्ट हो गया। तो अगर ये बेस्ट है तो आप देखो सही आंसर क्या होगा आपका। तो यहाँ पे जो आपका सही आंसर है जो मुझे लग रहा है that is what, that is ये वाला, है ना, यानी कि जो आपका 11 नंबर आप देख रहे हो, देखिए क्वेश्चन नंबर 11 में यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर 11 है वो आपका सही माना जाएगा, ठीक है, कि ये जो हो गया इसमें आ गया और फिर इसमें हमने सम का डायग्राम बना दिया, ठीक। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि जो क्वेश्चन नंबर 37 है उसके लिए आपका इलेवेंथ वाला सही होगा, 38, 39 और 40 का हम देखने जा रहे हैं, ठीक है। चलिए इसको रब करते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 38।
देखो स्टूडेंट्स, लिखा हुआ है यहाँ पे कि पियानो है, गिटार है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। बहुत ईजी है ये भी, है ना। आप जानते हो कि piano is different, guitar is different, और ये दोनों के दोनों क्या हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हैं। तो अगर ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है तो अड़तीस के लिए आपका आंसर हो गया सेकंड नंबर। बहुत ईजी था, आपने कर लिया होगा, ठीक है। Doctor patient at hospital, again अच्छा क्वेश्चन, लॉजिकल क्वेश्चन, ठीक है, जिसमें आप थोड़ा सा आर्ग्यू करोगे, है ना, कॉन्वर्सेशन होगी इसमें थोड़ा सा कि किस तरह से इसको हमने यहाँ पे बनाया है। तो देखिए, डॉक्टर पेशेंट एंड हॉस्पिटल की बात करें तो अब आपको ये ध्यान रखना है कि डॉक्टर और पेशेंट ये दोनों अलग हो गए, ठीक है। पेशेंट एक्चुअली यहाँ पर टेम्परेरी भी होते हैं, पेशेंट एक्चुअली में परमानेंट भी होते हैं। टेम्परेरी कैसे, परमानेंट कैसे, समझिए ध्यान से। मान लीजिए कि आपको बुखार हो गया, ठीक है, और दूसरी बात यह कि आपकी इम्यूनिटी काफ़ी वीक है, बुखार, खांसी, एकदम से पानी में की कमी हो गई आपकी बॉडी में, है ना, एकदम से क्या हो गया, आपको लगने लगा कि नहीं अब तो हॉस्पिटलाइज होना चाहिए। डॉक्टर के पास गए, उसने कहा नहीं भाई बहुत ज़रूरी है, इनको तो ग्लूकोज की बॉटल चढ़ेगी, है ना। तो फिर क्या होगा कि आपको वो ले जाएंगे, डेक्सट्रोज वगैरह चढ़ाएंगे आपको हॉस्पिटल में। तो अब आप क्या हो गए, हॉस्पिटलाइज हो गए, तो अब आप पेशेंट हो चुके हो। लेकिन आप ऐसे पेशेंट हो कि जब आप ठीक हो जाओगे आपको डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, है ना, और फिर आप अपने घर वापस, फिर एकदम तंदुरुस्त हो जाओगे। तो आप टेम्परेरी पेशेंट बने थे, पहली बात। दूसरी बात, एक होते हैं परमानेंट पेशेंट। जैसे मान लीजिए किसी को डायबिटीज हो गई, if a person is diabetic then he is a permanent patient, है ना। उसको पर्टिकुलर है कि वो भाई डायबिटिक हो चुका है, तो अब उसको जिंदगी भर जब तक वो जिंदा है उसको डायबिटीज की जो टैबलेट्स हैं या इंसुलिन का जो इंजेक्शन है वो उसको लेना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है। मान लीजिए किसी की, किसी की किडनी खराब है, तो अगर किडनी खराब है तो ऑब्वियसली बात है, अगर जब तक वो ट्रांसप्लांट नहीं होता तब तक तो वो पेशेंट रह गए रहे, और ट्रांसप्लांट एक बार हो भी गई तब भी चांसेस कम रहते हैं कि भाई वो ठीक ही रहे। क्योंकि देखो जो भगवान ने शरीर दिया है ना, ये अपने में ही फर्स्ट कॉपी है, फर्स्ट कॉपी भी नहीं बोलेंगे, तो अपने में ओरिजिनल है। लेकिन अगर आप इसमें हल्का फुल्का कुछ भी कटवट करोगे या कुछ भी इसमें तीन पाँच करोगे, कुछ भी इसमें चेंजेस करेगा, तो फिर क्या होगा, फिर वो खिलवाड़ आपने कर दिया एक बार, तो फिर अब उसके फिर आपको आगे चल के कुछ लॉसेस भी हो सकते हैं, है ना। तो वही चीज़ समझो, जैसे एक बार आपकी जो नेचुरल हड्डी है, ठीक है, तो वो प्रॉपर है, आप कुछ भी कैसे भी मूवमेंट करते हो जो हो पाता है। लेकिन अगर एक बार वो ब्रेक हो जाती है तो फिर वो मजबूती नहीं आ पाती जुड़ने के बाद, प्लास्टर के बाद, ठीक है, जो पहले थी। तो सारी चीजें एक तरह से। तो हम ये बात करें कि डॉक्टर को एक अलग प्रोफेशन माना गया है और पेशेंट को एक अलग माना गया है। अब आप ये कहोगे सर डॉक्टर भी तो हो सकते हैं डायबिटिक, डॉक्टर भी मेरे खुद जानने में है एक ऐसे डॉक्टर जिनकी दोनों किडनीज फेल हैं। अब आप बताइए, डॉक्टर हैं कहने को, किडनी फेल है, है ना। तो ऐसा नहीं है कि अगर कोई बहुत ज़्यादा शराब वगैरह पी रहा है या फिर उसका डाइजेशन ख़राब है या उसका यूरिन सही नहीं हो रहा तभी उसकी किडनी ख़राब होगी, कुछ और भी रीजंस रहते हैं। अब जैसे वो डॉक्टर साहब जो हैं तो उनका बाई बर्थ किडनी में प्रॉब्लम थी, लेकिन देखो डॉक्टर भी बने और आज ये है कि मतलब वो अपना क्लिनिक भी चला रहे हैं, है ना। लेकिन बस यही है कि अगर वीक है तो वीक में तीन दिन तो वो छुट्टी करते हैं, चार दिन वो अपना क्लिनिक चलाते हैं। तो चीज़ें हैं ऐसी, है ना। लेकिन अब आप ये कहो कि डॉक्टर जो है वो पेशेंट हो जाए, तो हम यहाँ पे हमारा जो कमीशन है वो ये कहता है कि नहीं, ऐसे तो अगर आप चाहो तो आप डॉक्टर को लॉ की डिग्री दिलवा दो, अगर उसने लॉ कर ली तीन चार साल वाली तो उसके बाद वो लॉयर भी कहलाएगा, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन हम अलग करते हैं ना। होने को तो हो सकता है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम लॉयर को अलग कर रहे हैं, डॉक्टर को अलग कर रहे हैं। वैसे ही हम क्या करने वाले हैं यहाँ भी कि डॉक्टर को अलग करेंगे, पेशेंट को अलग करेंगे, और ये दोनों के दोनों किसका हिस्सा होते हैं बताइए, ये दोनों के दोनों हॉस्पिटल का हिस्सा होते हैं, समझ लीजिए इस चीज़ को, ठीक है। तो डॉक्टर पेशेंट दोनों अलग प्रोफेशन है और हॉस्पिटल में रहेंगे, ठीक, उसका हिस्सा है। तो थर्टी नाइन्थ के लिए आपका आंसर हो जाएगा ये भी सेकंड वाला। क्लियर हो रहा है? उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा एक्सप्लेनेशन समझ में आ रहा है, है ना। स्टूडेंट, टीचर एंड कॉलेज, अब ये भी थोड़ा सा कॉन्ट्रेरी है, इसको भी समझेंगे। देखो ये क्वेश्चन एसएससी में पूछा गया है, ठीक है, और जब एसएससी ने इसमें आंसर दिया है तो क्या दिया है, ध्यान से समझिए। स्टूडेंट, टीचर और कॉलेज, अब इसमें यह कहा गया है कि जो स्टूडेंट है वो एक अलग प्रोफेशन है, कॉलेज एक अलग प्रोफेशन है। जैसे अगर हम बात करें कॉलेज की, तो कॉलेज में स्टूडेंट जो होते हैं वो पढ़ने के लिए आते हैं, है ना, और जो टीचर्स होते हैं वो पढ़ाने के लिए आते हैं। यहां पर इस रिलेशन की वजह से ये डायग्राम बनाया है। अब आप कहोगे सर कुछ ऐसे भी तो टीचर्स हैं जिन्होंने बीएड कर रखी होगी, जिनके पास ऑफिशियल डिग्री आ चुकी है, लेकिन अभी वो आगे कुछ और तैयारी कर रहे हैं, मान लीजिए वो पीएचडी कर रहे हैं, या फिर वो, अ, किसी स्कूल में पढ़ा रहे हैं, या फिर वो खुद भी पढ़ रहे हैं कहीं पे। ये भी तो हो सकता है भाई बीएड है आपके पास, लेकिन बीएड होने के बाद भी आप कहीं पे कुछ पढ़ रहे हो, किसी इंस्टीट्यूट में आपने दाखिला ले रखा है, आप वहां पे प्रॉपर स्टडी करते हो, तो आप तो टीचर होने के साथ स्टूडेंट भी हो गए। तो यहां पर क्या है स्टूडेंट्स, हम इस चीज को अलग कर रहे हैं, है ना। हम वो जो लिमिट, अच्छा ऐसा जो केस होगा बहुत लिमिट होगा कि नहीं होगा, बहुत लिमिटेड केस होगा ऐसा कि कोई लॉयर जो है वो डॉक्टर हो जाए, बहुत लिमिटेड। तो लिमिट वाले केस को लगभग इग्नोर किया जाता है, और हम ये मान के चलते हैं कि जो चीज मेजोरिटी होती है उसको ध्यान रखो। तो मेजोरिटी यही कहती है कि भाई कॉलेज में स्टूडेंट जो है पढ़ने आता है, टीचर पढ़ाने आता है, तो दोनों में कोई रिलेशन नहीं दूर दूर तक, और ये दोनों किसका हिस्सा होगा, कॉलेज का। समझ में आ रहा है? तो यही आप भी करिएगा, इसके लिए भी आपका सही आंसर हो जाएगा सेकेंड नंबर। क्लियर? तो भाई इस तरह से हमने यहाँ पे जो पूरे टोटल 40 क्वेश्चंस हैं वो हमने कवर कर ली है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि भाई ये 40 क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे अच्छे से, है ना। इससे पहले वाले पार्ट को अगर आपने नहीं देखा, kindly have a look, okay, of that part and those videos which are already been uploaded on this particular platform earlier, उनको भी आप जरूर देखिए एक बार। एंड uh, दूसरी बात यह है कि हमारा एग्जाम भी है, आप सबको पता है, ठीक है, कई सारे एग्जाम्स लगे होते हैं, तो आप अपने एग्जाम में अच्छा और बेहतर परफॉर्म करें, उसके लिए आपको पढ़ना, प्रैक्टिस करना और मॉक वगैरह लगाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो भाई करते रहिए, पढ़ते रहिए, है ना, एंजॉय करिए प्रॉपर। जब भी किसी वीडियो को देखें तो इस, अ, सोच के साथ देखें कि आपको कुछ सीखने को मिलने वाला है, राइट, बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे आप। और दूसरी बात यह है कि हर क्वेश्चन को एक चैलेंज की फॉर्म में ले, है ना, कि नहीं मैं तो करके दिखाऊंगा। और अगर कोई आपको प्रॉब्लम आती है, कोई कमी लगती है कि भाई आप मेरे एक्सप्लेनेशन से सेटिस्फाई नहीं हैं, तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को एक बार आपके साथ फिर से डिस्कस करूंगा, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि कई बार कुछ, अ, गलती से मैं आपके सामने कुछ गल-, गलत बोल गया, जबकि, अ, आप सही हैं, मेरे से गलती से वो चीज़ हो गई है, तो बिल्कुल पॉसिबल है, है ना। तो उसमें क्या है कि हम सब मिल के ही आगे बढ़ सकते हैं, राइट। अगर आपको कुछ भी ऐसा लगता है आप जरूर पूछिए, आपकी फुल हेल्प की जाएगी, ओके। तो पढ़ते रहिए भाई, उम्मीद करता हूं अच्छा रिजल्ट देंगे आप सभी, सिलेक्ट होंगे, इंस्पेक्टर सबको बनना है, ठीक है। तो ऐसे ही हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे।
Good luck, okay, and keep watching. Thank you.